नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे thiamine hydrochloride injection के बारे में, जो कि विटामिन b1 injection है। दोस्तों वैसे अगर हम बात करें तो विटामिन b1 की इतनी जल्दी आपके शरीर में कमी नहीं होती है। आप आप जो भोजन खाते हैं उससे ही इसकी कमी पूरी हो जाती है, लेकिन कभी कदार कुछ कारणों की वजह से आपके शरीर में हो जाती है विटामिन b1 यानी कि thiamine की कमी, तो आपको कई सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। दोस्तों ये जो इंजेक्शन है इसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और आपको बता दें ये जो इंजेक्शन है कुछ पॉपुलर ब्रांड्स नेम से आपको मेडिकल स्टोर पे मिलता है, जैसे कि जो है thiaplex injection के नाम से आता है। इसके अलावा दोस्तों जो है thiamine injection के नाम से भी मिल जाता है। ये इंजेक्शन आपको 100 mg और 200 mg की अलग-अलग स्ट्रेंथ में मिल जाता है। तो बात करेंगे इस इंजेक्शन को कब लगाया जाता है, कैसे लगाया जाता है, कितना क्या डोज दिया जाता है, क्या साइड इफेक्ट आते हैं, पूरी जानकारी मिलेगी। वीडियो को अंत तक देखते रहें। दोस्तों अगर हम बात करें तो ये एक वाटर सोल्यूबल विटामिन है, यानी कि पानी में घुलनशील विटामिन है। बात करें तो ये आपकी बॉडी में स्टोर नहीं होती है, ना तो आपका शरीर इसे बनाता है, ये आपकी बॉडी से बाहर निकल जाती है, इसलिए आपको इसे बाहर से लेना अति आवश्यक होता है। बात करें तो कभी-कभार क्या होता है कि कुछ कारणों की वजह से इसकी आपके शरीर में कमी हो जाती है। अब जब इसकी कमी हो जाएगी तो आपके शरीर में कुछ समस्याएं भी होंगी, जिसमें से जो समस्याएं हैं मैं आपको बता देता हूं। आपकी भूख बहुत ज्यादा कम हो जाना, शरीर हाथ पैरों में दर्द बनी रहना, इसके अलावा आपके मूड में बदलाव होना, टेंशन हो जाना, नर्व डैमेज यानी कि नसों से सम-, जुड़ी समस्याएं होने लगना, नसों में दर्द होना, झुंझुनी होना, जलन होना, इसके अलावा जिसको न्यूरोपैथी कहते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो है ब्लड विजन आपको धुंधला दिखाई देना, नोजिया एंड वॉमिटिंग यानी कि आपको हमेशा मतली उल्टी जो है लगा करना। इसके अलावा भी कई सारी समस्याएं होती हैं अगर आपके शरीर में विटामिन b1 की कमी हो जाती है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई आपके बॉडी के लिए। दोस्तों अगर मैं बात करूं ये जो भैया thiamine vitamin b1 है ये आपके शरीर में करती क्या है, तो दोस्तों ये शरीर की कोशिकाओं को कार्बोहाइड्रेट को ऊर्जा में बदलने में मदद करती है। बात करें ये जो कार्बोहाइड्रेट है इसकी जो मुख्य भूमिका है वो है भैया कि शरीर में आपके मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र को एनर्जी देता है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट। इसके अलावा thiamine मांसपेशियों के संकुचन और तंत्रिका संकेतों के संचालन में भी भूमिका निभाता है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके शरीर के लिए। बात करें कि भैया ये इंजेक्शन आपके कब लगना चाहिए, तो मैं आपको बता दूं मैंने ऊपर कुछ आपको लक्षण बताए हैं, अगर आपको वो दिख रहे हैं अपने शरीर में तो आपको अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
इसके अलावा ये जो इंजेक्शन है ये एक भैया न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी में भी लगता है। अगर आपके बॉडी में न्यूट्रिशन की कमी हो गई तो वहां पर भी डॉक्टर लगा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक कंडीशन का नाम आपने सुना होगा, बेरी बेरी। ये जो बेरी बेरी है ये आमतौर पर अगर कोई व्यक्ति है जो शराब का सेवन बहुत ज्यादा करता है या फिर वो भोजन सही से नहीं करता तो वहां पर विटामिन बी वन की कमी आ जाती है उसके शरीर में, तब ये इंजेक्शन उसको लगता है। इसके अलावा दोस्तों जो है इस इंजेक्शन को डॉक्टर किसी दूसरी कंडीशन में भी आपको दे सकते हैं। वैसे मैंने आपको बता दिया कि भैया कौन से लक्षण दिखें तब ये इंजेक्शन आपको लगवाना चाहिए, क्या समस्याएं होनी चाहिए। उम्मीद है आपकी समझ में आया होगा। अब बात कर लेते हैं ये जो इंजेक्शन है ये भैया लगता कैसे और कहां पर है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये इंजेक्शन इंट्रामस्कुलर यानी कि आपकी मसल में डॉक्टर लगा सकते हैं। इसके अलावा आईवी भी दे सकते हैं। आईवी जब देते हैं दोस्तों तो इसको 100 एम एल एन एस में डाल दिया जाता है, उसके बाद में स्लो आईवी चढ़ाया जाता है, तो काफी अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बात करें तो ये जो इंजेक्शन है ये आपको डॉक्टर दिन में एक बार एक इंजेक्शन लगाने की सलाह देंगे। और बात करें तो इसके डोज के बारे में तो वो आपकी उम्र, एज कंडीशन पर डिपेंड करता है, वो भैया आपके डॉक्टर ही डिसाइड करेंगे। बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, तो साइड इफेक्ट इतनी जल्दी नहीं आता, लेकिन कुछ मामलों में इंजेक्शन जहां पे लगेगा वहां पे आपको दर्द, सूजन, लालिमा देखने को मिल सकती है। इसके अलावा एलर्जिक रिएक्शंस भी हो सकती हैं। साथ ही साथ दोस्तों जो है आपका ब्लड प्रेशर भी कम हो सकता है। ये इसके मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट हैं। कोई भी साइड इफेक्ट आपको दिखाई देता है तो उसके बारे में अपने डॉक्टर से डिस्कस जरूर करें। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो थायामीन यानी कि विटामिन बी वन इंजेक्शन के बारे में। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही भैया जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपना प्यार जरूर दिखाइए। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।